नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, यदि आप पेरेंट्स हैं और आपके बच्चे किसी स्कूल में पढ़ रहे हैं, आप इस आस में जरूर होंगे कि आपका बच्चा पढ़ के एक दिन बड़ा व्यक्ति बनेगा, बड़ा अधिकारी बनेगा, अच्छा नाम रोशन करेगा। लेकिन आप कल्पना कीजिए कि आपका बच्चा जिस स्कूल में पढ़ रहा है, आपको ये पता चले कि आपका बच्चा जिस स्कूल में पढ़ रहा है वो स्कूल पूरी तरह से फर्जी है, यानी कि गवर्नमेंट की नज़रों में वो स्कूल ब्लैकलिस्ट है और गवर्नमेंट के पास में उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, उसमें आपका बच्चा पढ़ रहा है। तो फिर आपके मन में क्या सवाल आएंगे, क्या आपको क्रोध आएगा या नहीं आएगा, ये एक बड़ा प्रश्न बना हुआ है। nagpur के हिंगना नीलडोह में ऐसा ही कृत्य किया जा रहा है। एसजीएम पब्लिक स्कूल, यहाँ जो बच्चे पढ़ रहे हैं इन सभी के भविष्य अंधकार में है। हालांकि ये स्कूल स्लम एरिया में है और इसलिए हो सकता है कि ये स्कूल के संस्थापक, व्यवस्थापक या प्रिंसिपल जितने भी इससे संबंधित लोग हैं वो सभी इस एरिया के, इस क्षेत्र के पेरेंट्स को बेवकूफ़ बना रहे हैं। ये खुलासा तब हुआ जब हम स्कूल पहुंचे। स्कूल में पहुंचने के बाद हमने देखा कि जिस स्कूल का यूडाइस नंबर है वो ढका हुआ था, जैसा कि आप वीडियो में भी देख रहे हैं। हमने इसकी जानकारी निकाली कि क्या ये स्कूल पहली से दसवीं तक है, जैसा कि बोर्ड पे लिखा है, तो पता चला कि ये स्कूल दसवीं तक तो है ही नहीं, यानी कि ये स्कूल सातवीं तक थी पहले। फिर जब ऐसा हुआ कि जब बच्चे वहाँ से पढ़ के निकल रहे थे तो जब लीविंग देने की बात आती है तो स्कूल अपनी लीविंग नहीं दे सकता, क्योंकि ये स्कूल पूरी तरह से ब्लैकलिस्ट है, यानी कि सातवीं तक भी ये स्कूल नहीं है। गवर्नमेंट की नज़रों में यह एक फर्जी स्कूल है और इसकी पुष्टि खास करके तब होती है जब जिला परिषद के माध्यमिक के जो शिक्षण अधिकारी हैं रविंद्र काटोलकर से हमारी बातचीत होती है। वो काटोलकर क्या कहते हैं वो सुनिए।
S G M high school जो है हिंगना का, वो हमारे बोगस स्कूल्स के लिस्ट में है। वह कोई अधिकृत स्कूल नहीं है, अनधिकृत स्कूल है। वहाँ मैं सभी पालकों से विनती करूँगा कि वो स्कूल में अपने बच्चों का दाखिला ना डाले, उनसे दूर रहे। और रही बात उन्होंने जो दाखिले कबीरा स्कूल से दिए हैं, जैसे ही हमें कंप्लेंट प्राप्त होती है हम इंक्वायरी करेंगे और दोनों पाठशालाओं पर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। हमारे डिपार्टमेंट की सूचना अनुसार हम यह देखते हैं कि वो हाई स्कूल है या प्राइमरी स्कूल है, उसके मुताबिक प्राइमरी शिक्षणाधिकारी या माध्यमिक शिक्षणाधिकारी के तरफ से उन पर पूरी नियमानुसार कार्रवाई की जाएंगी। उनके खिलाफ हम ज़रूरत पड़े तो गुन्हे भी हम पुलिस स्टेशन में लिखवाएंगे। मेरी जान प्राथमिक जानकारी के अनुसार उनके पास किसी वर्ग की कोई अनुमति नहीं है। पूरा स्कूल ही अनु अनधिकृत तरीके से चलाया जा रहा है।
एक बड़ा प्रश्न ये है कि ये स्कूल फर्जी है। यहाँ के प्रिंसिपल पम्मी वर्मा बताई जाती हैं, उनसे हम मुलाकात करने की कोशिश की, बात करने की कोशिश की, कोई भी तरह का आधिकारिक स्टेटमेंट मीडिया के सामने आके देने को तैयार नहीं है। आखिरकार हमको शिक्षण अधिकारी से मिलना पड़ा। मुंबई विधानसभा अधिवेशन में दीपक केसकर जो यहाँ के शिक्षण अधिकारी शिक्षण मंत्री है, शिक्षा मंत्री के जो ओएसडी है, उनसे हमने बातचीत की, इसके बारे में जानकारी दी, उन्होंने कार्रवाई करने को इस पर बोला है। अब सवाल ये उठता है कि स्कूल हिंगना में और जब बच्चा अगर स्कूल जब पास आउट करता है तो उसको लीविंग दे रहे हैं बेलतरोड़ी के कबीरा स्कूल में। कबीरा स्कूल के वहाँ के प्रिंसिपल है करण खोबरागड़े। करण खोबरागड़े से हमने बातचीत की तो उन्होंने ऑफ द रिकॉर्ड जो हमसे बातचीत की ओरल, उन्होंने कहा कि ये हमको पता ही नहीं है, हमारे स्कूल की लिविंग दी जा रही है। लेकिन जब हमने उनसे कहा कि अगर आपको पता नहीं है तो आप मीडिया के सामने आके इस पर बयान दीजिए, इसके ऊपर भी करण खोबरागड़े कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। और अगर कबीरा स्कूल के प्रिंसिपल करण खोबरागड़े या फिर कबीरा स्कूल के जितने भी व्यवस्थापक संस्थापक हैं, इन लोग अगर नहीं मिले हैं तो फिर ये लोग आखिर मीडिया के सामने बात क्यों नहीं कर रहे हैं? एक बड़ा प्रश्न अपने आप में बना हुआ है। क्या इस बड़े स्कैम में इतने बच्चों को का भविष्य अंधकार में डालने के लिए क्या कबीरा पब्लिक स्कूल और एसजीएम दोनों भी गुनाहगार हैं? ये अपने आप में प्रश्न बना हुआ है। हालांकि हम कोशिश करेंगे फिर एक बार कबीरा स्कूल के प्रिंसिपल से बातचीत करने की, वो करते हैं या नहीं करते हैं वो भी हम आप तक जल्द लेकर आएंगे। आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।